Hello friends, welcome back to Mansistudychannel। दोस्तों आज हम लोग trigonometry का पार्ट फोर को पढ़ेंगे। इससे पहले वाली क्लासेस में मैंने आपको trigonometry के पार्ट थर्ड पढ़ा दिए हैं। अगर आपने वो क्लासेस ना देखी हो तो पहले उस क्लास को देख लीजिएगा, उसके बाद की ये क्लास देखिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास थी वो trigonometry से संबंधित। जब तक आप उन क्लासेस को नहीं देखेंगे तो आगे आने वाली जितनी भी क्लासेस हैं फ्रेंड्स आपको अच्छे से समझ में नहीं आएंगी। तो इसीलिए आप लोग सीरियल वाइज से चलिए, पहले फर्स्ट देखिए, सेकेंड देखिए, थर्ड देखिए, इससे आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने में आसानी मिलेगी। चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन हमारा लिखा है साइन ए बराबर वन बाई टू हो तो कॉट ए का मान हमसे पूछा है। इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स? इसको हम लोग फ्रेंड्स एक हम लोगों ने थ्योरम पढ़ी थी, पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम क्या थी फ्रेंड्स? कर्ण वर्ग बराबर लंब वर्ग प्लस आधार वर्ग। पढ़ी थी बचपन में सभी ने ये थ्योरम पढ़ी होगी, पाइथागोरस थ्योरम। तो फ्रेंड्स साइन का जो मान चलता है हमारा वह कैसे चलता है? लंब बट्टे कर्ण में चलता है। और ये हम लोग कैसे निकालते हैं? ये हम लोग लाल बट्टे कका से निकालते हैं। मैंने पहली क्लास में आपको बेसिक क्लास में सब कुछ पढ़ाया था शॉर्ट ट्रिक से। तो ला, लाल बट्टे कका से हम लोग कैसे देखते हैं? इसको हम लोग साइन मानते हैं, इसे कॉस, इसे टेन, इसे कॉसेक, इसे सेक और इसे कॉट। ठीक है, अब साइन का जो मान चलता है वह क्या चलता है? लंब बटे कर्ण। और लंब का मान हमें कितना दिया गया है? एक दिया गया है। ठीक है, और हमें कर्ण का मान कितना दिया गया है? दो दिया गया है। इस टाइप के क्वेश्चन के लिए फ्रेंड्स हम लोग अगर एक फिगर बना लेते हैं तो हमें क्वेश्चन को सॉल्व करने में आसानी मिल जाती है। अब हमें लंब और कर्ण का मान तो मिल गया, लेकिन आधार का मान हमें नहीं मिला। और हमें मान किसका निकालना है? कॉट ए का मान निकालना है। और कॉट ए बराबर कितना होता है दोस्तों? आधार बट्टे लंब होता है। क्या होता है? आधार बट्टे लंब होता है। तो हमें आधार का मान तो चाहिए, और आधार हमारा किससे निकलेगा? पाइथागोरस प्रमेय से निकलेगा। चलिए अब हमें क्या दिया गया है? कर्ण स्क्वायर, कर्ण का मान कितना है? दो दिया गया है, तो दो का स्क्वायर बराबर लंब कितना है? एक है, तो एक का स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। ठीक है, और दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, एक का स्क्वायर एक हो जाएगा, लेकिन हम लोग लेफ्ट साइड ले आएंगे तो माइनस का हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, बराबर ए स्क्वायर। यहाँ कितना निकल आया, ए स्क्वायर बराबर अंडर रूट ए स्क्वायर बराबर तीन आ जाएगा फ्रेंड्स, और ए बराबर आ जाएगा अंडर रूट तीन। ए स्क्वायर बराबर चार में से एक गया तीन आ गया। हमें तो ए का मान निकालना है, मतलब आधार का मान निकालना है, तो अब वर्ग है तो उधर साइड जाएगा तो ये रूट में हो जाएगा, तो कितना निकल आया, अंडर रूट तीन निकल आया। अब हम लोग कॉट ए का मान निकाल देंगे। कॉट ए बराबर होता है आधार बट्टे लंब, और आधार हमारा कितना निकला अंडर रूट तीन, और लंब हमें कितना दिया गया था एक। एक का कोई मतलब नहीं होता है तो इसे हम लोग अंडर रूट तीन भी लिख सकते हैं। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया दोस्तों कैसे हम लोगों ने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया? कुछ नहीं किया, एक हम लोगों ने फिगर बना लिया त्रिभुज, उसमें हमने देखा कि हमें किसका मान दिया गया था, लंब और कर्ण का मान दिया गया था, तो हमने लंब और कर्ण की वैल्यू रख दी। आप इसे नामांकन भी कर सकते हैं ए बी सी से, लेकिन हम लोगों ने डायरेक्ट कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है। और कॉट ए का जो मान निकालना था उसके लिए हमें आधार और लंब चाहिए था, चाहिए था, हमारे पास आधार नहीं था तो आधार हमने कैसे निकाल लिया, पाइथागोरस प्रमेय से निकाल लिया। कर्ण वर्ग बराबर लंब वर्ग प्लस आधार का स्क्वायर। कर्ण का मान दिया गया था दो, तो दो का स्क्वायर चार हो गया। लंब का मान दिया गया था एक, तो एक का स्क्वायर एक हो गया। उसको हम लोग लेफ्ट साइड ले आए तो चार में से एक घट गया फ्रेंड्स, तो तीन बचा, तो हम लोगों ने आधार का मान निकाल लिया, कितना निकला, अंडर रूट तीन निकला। फिर हम लोगों ने कॉट ए बराबर निकाल लिया, आधार बटे लंब से, आधार था रूट थ्री और लंब था एक, तो हमारा जो मान निकल के आया वह कितना निकल के आया, under root three. I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है कॉस ए बराबर चार बटे पाँच हो तो टेन ए का मान हमसे पूछा है। और कॉस ए बराबर कितना होता है दोस्तों, आधार बटे कर्ण होता है। कॉस ए बराबर आधार बटे कर्ण होता है और इसका मान कितना दिया गया हमें, चार बटे पाँच। और टेन ए बराबर हमें निकालना है, और टेन ए बराबर क्या होता है दोस्तों, टेन ए बराबर होता है लंब बटे आधार। तो हमारे पास आधार है और कर्ण है, लंब नहीं है, तो किससे निकालेंगे, पाइथागोरस प्रमेय से। वह क्या होती है, कर्ण वर्ग बराबर लंब वर्ग प्लस आधार का वर्ग। कर्ण हमें कितना दिया गया पाँच, और पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस। लंब हमें दिया गया है, निकालना है हमें लंब, प्लस आधार हमें दिया गया है चार, और चार का स्क्वायर हो जाएगा सोलह। अब पच्चीस में से जब सोलह घटाएंगे दोस्तों तो नौ आ जाएगा, तो लंब वर्ग बराबर निकल आया हमारा नौ। और जब लंब वर्ग नौ निकला है, हमें लंब निकालना है, तो लंब हमारा निकल आएगा तीन, अंडर रूट नौ होएगा और अंडर रूट के बाहर निकालेंगे तो ये हमारा तीन का वर्गमूल है, ठीक है। तो लंब हमारा निकल आया। अब हम लोग टेन ए का मान निकाल लेंगे। फार्मूला है हमारा लंब बटे आधार, और लंब हमारा निकला तीन बटे आधार हमें कितना दिया गया था चार। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया। समझ में आ गया क्वेश्चन? ऐसे ही हम लोग हर टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, लेकिन मेथड सेम रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन सीखते हैं दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है टेन ए बराबर आठ बटे पंद्रह हो तो कॉसेक ए बराबर हमसे पूछा है। और टेन बराबर क्या होता है फ्रेंड्स? लंब बटे आधार होता है। क्या होता है? लंब बटे आधार। इसका मान हमें आठ बटे पंद्रह दिया गया है और कॉसेक ए का मान हमसे पूछा है। और कॉसेक ए का जो मान चलेगा दोस्तों वह हमारा चलेगा कर्ण बटे लंब। तो अब हमें देख लेना है हमारे पास क्या नहीं है। लंब है हमारे पास और आधार है, लेकिन कर्ण नहीं है और हमें कर्ण की जरूरत है तो हम लोग पाइथागोरस प्रमेय से निकालेंगे। ठीक है, अब लंब हमें कितना दिया गया? आठ। आठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा? आठ आठ चौसठ। आधार हमें दिया गया पंद्रह और पंद्रह का स्क्वायर कितना हो जाएगा दोस्तों? पंद्रह का स्क्वायर हमारा दो सौ पच्चीस हो जाएगा, हो जाएगा। ये हमारा किसका मान निकला? कर्ण वर्ग का निकला। अब इसको जोड़ देंगे, पाँच और चार नौ, छः और दो आठ, दो का दो, कर्ण बराबर निकाल लेंगे, ये हमारा हो जाएगा अंडर रूट में दो सौ नवासी। अब हमें ये देखना है दो सौ नवासी हमारा किसका वर्गमूल होता है? ये फ्रेंड्स हमारा सत्रह का वर्गमूल होता है, ये आपको याद रखना पड़ेगा, नहीं तो मैं वर्गमूल वाली क्लासेस में आपको अच्छे से समझाया था, आप उस वाली क्लासेस सीख सकते हैं वर्गमूल हम लोग कैसे निकालते हैं। ठीक है, तो कर्ण का मान हमारा कितना निकल आया? सत्रह निकल आया। और अब हम लोग क्या करेंगे, कॉसेक ए का मान निकाल लेंगे। कॉसेक ए बराबर कर्ण बटे लंब, कर्ण हमें दिया गया सत्रह और लंब हमें दिया गया था आठ, तो हमारा जो आंसर चलेगा दोस्तों वह सत्रह बटे आठ चलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को सीखते हैं। क्वेश्चन हमारा लिखा है कॉसेक ए बराबर अंडर रूट दस दिया है और सेक ए का मान हमसे पूछा है। इसे हम लोग अपॉन में एक लिख सकते हैं और कॉसेक ए बराबर कितना होता है फ्रेंड्स? कर्ण बटे लंब होता है। कर्ण बटे लंब का मान हमें कितना दिया गया? अंडर रूट दस बटे एक। और सेक ए का मान पूछा है और सेक ए बराबर कितना होता है दोस्तों? सेक ए बराबर होता है कर्ण बटे आधार। क्या होता है? कर्ण बटे आधार होता है। तो हमारे पास कर्ण और लंब का मान तो है लेकिन आधार का नहीं है। किससे निकालेंगे हम लोग? पाइथागोरस प्रमेय से निकालेंगे। इससे क्वेश्चन बहुत सॉल्व हो जाता है और आसानी से हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। के का मान कितना है? अंडर रूट दस है, तो अंडर रूट दस का स्क्वायर बराबर लंब हमने मान लिया एक, तो एक का स्क्वायर प्लस आधार हमें निकालना है। ठीक है दोस्तों, और अंडर रूट दस का जब हम लोग स्क्वायर करेंगे तो ये हमारा दस हो जाएगा। यहाँ प्लस के वन है तो यहाँ पे आएंगे तो माइनस के वन हो जाएंगे बराबर ए स्क्वायर। यहाँ कितना हो जाएगा? दस में से एक घटाएंगे नौ हो जाएगा, तो आधार का मान हमारा कितना निकल आया? तीन निकल आया। वर्गमूल में आएगा नौ, तो इसका मान तीन चलेगा। ठीक है, अब हमने आधार निकाल लिया। अब हमें किसका मान निकालना है? सेक ए का मान निकालना है। और सेक ए बराबर होता है कर्ण बटे आधार। क्या होता है? कर्ण बटे आधार होता है। कर्ण हमें दिया गया था अंडर रूट दस और आधार हमें दिया निकाला है अभी हम लोगों ने, कितना निकला? तीन निकला। समझ में आ गया दोस्तों? और यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। कितना शॉर्ट क्वेश्चन है और कितने आसानी से हम लोगों ने निकाल लिया है। आप इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन होते हैं फ्रेंड्स, सभी हम लोग पाइथागोरस प्रमेय से निकालते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है टेन ए बराबर वन अपॉन में रूट थ्री हो तो सेक ए बराबर हमसे पूछा है। और टेन ए बराबर क्या होता है फ्रेंड्स? लंब बटे आधार होता है। और सेक ए बराबर होता है कर्ण बटे आधार। तो हमें किसकी ज़रूरत है? कर्ण की ज़रूरत है। और कर्ण हम लोग कैसे निकालेंगे? कर्ण वर्ग बराबर लंब वर्ग प्लस आधार का वर्ग। कर्ण वर्ग हमें निकालना है और लंब वर्ग हमें कितना, लंब हमें कितना दिया गया? एक। एक का वर्ग एक हो जाएगा प्लस आधार का वर्ग। आधार हमें दिया गया अंडर रूट तीन और अंडर रूट तीन का जब हम लोग स्क्वायर करेंगे दोस्तों तो ये हमारा तीन हो जाएगा और जब तीन में से एक जोड़ेंगे तो ये हमारा चार हो जाएगा। ये हमारा किसका मान निकला? कर्ण वर्ग का। हमें किसका निकालना है? कर्ण का। तो कर्ण का निकालेंगे तो ये हमारा अंडर रूट चार हो जाएगा और अंडर रूट चार दो का वर्ग होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब हमें किसकी वैल्यू निकालनी है? सेक ए की वैल्यू निकालनी है और सेक ए बराबर होता है कर्ण बटे आधार। कर्ण का मान है दो, आधार का मान है रूट थ्री। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया? काफी इजी क्वेश्चन है, बस हमें क्या याद रखना है? पाइथागोरस प्रमेय याद रखना है। आज की क्लास हम लोगों की पाइथागोरस स्पेशल क्लास है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है सेक ए बराबर हमें पच्चीस बटे सात दिया गया है और हमसे साइन ए का मान पूछा है। सेक ए बराबर होता है फ्रेंड्स कर्ण बटे आधार होता है और साइन ए बराबर होता है लंब बटे कर्ण। हमें किसकी जरूरत है? लंब की। तो लंब की जरूरत है तो क्या करेंगे हम लोग? कर्ण वर्ग बराबर लंब वर्ग प्लस आधार वर्ग से लंब का मान निकाल लेंगे। कर्ण हमें दिया गया है पच्चीस और पच्चीस का जब हम लोग स्क्वायर करेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा? पच्चीस का स्क्वायर हमारा छह सौ पच्चीस हो जाता है, हो जाता है बराबर लंब हमसे पूछा है और आधार हमें कितना दिया गया है? सात, और सात का स्क्वायर कितना हो जाएगा? उनचास हो जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे? लंब वर्ग का मान निकालेंगे। तो 625 में से जब हम लोग उनचास घटाएंगे दोस्तों तो ये हमारा 576 निकलेगा। इसको जब हम लोग घटाएंगे तो ये हमारा 576 निकलेगा। अब हमें मान किसका निकालना है? लंब का मान निकालना है। तो लंब बराबर हो जाएगा अंडर रूट में 576। अब हमें देखना है कि 576 हमारा किसका स्क्वायर होता है, तो ये फ्रेंड्स हमारा 24 का स्क्वायर होता है। ठीक है, तो हमें हमें क्या निकालना है? साइन ए की वैल्यू निकालनी है। साइन ए बराबर होता है लंब बटे कर्ण। लंब हमें दिया गया है 24 और कर्ण हमें दिया गया है 25। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा ये भी क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को सीखते हैं।
लिखा है कॉट ए बराबर तीन बटे चार हो तो सेक ए बराबर क्वेश्चन मार्क। और कॉट ए बराबर कितना होता है दोस्तों? कॉट बराबर होता है हमारा आधार बटे लंब। क्या होता है? कॉट ए बराबर होता है आधार बटे लंब। और इसका मान कितना दिया गया हमें? तीन बटे चार दिया गया है। सेक ए का मान हमसे पूछा है और सेक ए बराबर होता है फ्रेंड्स कर्ण बटे आधार। क्या होता है? कर्ण बटे आधार होता है। अब हमारे पास आधार है, लंब है, लेकिन कर्ण नहीं है। कर्ण के लिए हम लोग क्या करेंगे? पाइथागोरस प्रमेय से निकाल लेंगे। कर्ण वर्ग बराबर लंब वर्ग प्लस आधार वर्ग। और लंब हमें दिया गया है चार, चार का स्क्वायर हो जाएगा सोलह, आधार हमें दिया गया तीन, तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ, और सोलह और नौ कितने होते हैं दोस्तों? पच्चीस हो जाते हैं। ये हमारा कर्ण स्क्वायर का मान निकला। हमें किसका मान निकालना है? कर्ण का मान निकालना है। तो कर्ण बराबर हमारा निकल आएगा पाँच, ये अंडर रूट में हो जाएगा पच्चीस, और पच्चीस अंडर रूट में होगा तो बाहर निकलेगा तो ये हमारा पाँच का स्क्वायर होता है। अब हम लोग सेक ए की वैल्यू निकाल लेंगे। सेक ए बराबर होता है कर्ण बटे आधार। कर्ण हमारा कितना है? पाँच, और आधार हमारा कितना है? तीन। तो हमारा जो आंसर निकल आया दोस्तों वह क्या निकल आया? पाँच बटे तीन। आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा ये क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन सीखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है साइन थीटा बराबर ए अपॉन में बी हो तो कॉस थीटा का मान हमसे पूछा है। इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स? इसे हम लोग एक फार्मूले से सॉल्व करेंगे। आप लोगों ने एक समीकरण पढ़ा होगा, मैंने फर्स्ट क्लास में आपको अच्छे से पढ़ाया था, sine square theta plus cos square theta बराबर वन। इससे हम लोग कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालते हैं तो हमारा जो निकलेगा formula one minus sine square theta निकलेगा। अब यहाँ से हम लोग कॉस थीटा का मान निकाल लेते हैं तो कॉस थीटा बराबर हो जाएगा अंडर रूट में one minus sine square theta हो जाएगा दोस्तों। अब हमें साइन थीटा की वैल्यू दी गई है तो इसकी जगह हम लोग वैल्यू पुट कर देंगे। One minus sine square theta है तो इसका हम लोग स्क्वायर कर देंगे तो ए स्क्वायर अपॉन में बी स्क्वायर हो जाएगा दोस्तों। अब बी स्क्वायर हमारा L.c.m आ जाएगा तो ऊपर हो जाएगा B square minus A square upon में बी स्क्वायर। लेकिन इसे अगर हम लोग अंडर रूट के बाहर निकालेंगे तो ये हमारा बी हो जाएगा, हो जाएगा क्योंकि पूरे अंडर रूट में बी स्क्वायर होएगा और अंडर रूट के बाहर निकालेंगे तो ये हमारा बी हो जाएगा। और हमसे कॉस थीटा की वैल्यू पूछी थी तो हमारी कॉस थीटा की वैल्यू निकल आई अंडर रूट में B square minus A square upon में बी। यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। आई होप आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा ये क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन सीखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है साइन थीटा बराबर अंडर रूट तीन बटे दो हो तो cosec theta plus cot theta का मान हमसे पूछा है। और कॉसेक थीटा फ्रेंड्स किसका उल्टा होता है? साइन थीटा का। तो इसका मान कितना निकल आएगा? इसका जो मान निकल आएगा वह दो बट्टे अंडर रूट तीन निकल आएगा, निकल आएगा। अब हमें किसका मान चाहिए दोस्तों? अब हमें कॉट थीटा का मान चाहिए। और एक हम लोगों ने फार्मूला पढ़ा था, क्या फार्मूला पढ़ा था फ्रेंड्स? कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus cot square theta पढ़ा था हम लोगों ने फर्स्ट क्लास में, सारे फार्मूला पढ़े हैं। यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, कॉट स्क्वायर थीटा का मान निकाल लेंगे। कितना आ जाएगा? कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस का वन आ जाएगा। अब हम लोग मान रख देंगे। कॉसेक स्क्वायर थीटा का मान कितना है दोस्तों? कॉसेक थीटा का मान है दो बट्टे रूट थ्री। इसका हमें क्या करना है? स्क्वायर करना है। स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा चार बट्टे तीन, दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, अंडर रूट तीन का स्क्वायर तीन हो जाएगा, माइनस का वन। अब इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे, L.c.m हमारा तीन आ जाएगा और जब चार माइनस का तीन, चार में से तीन घटाएंगे तो ये हमारा एक निकल आएगा। अब हमारे पास किसका मान आ गया? कॉसेक कॉट स्क्वायर थीटा का मान आ गया। हमें चाहिए कॉट थीटा का मान चाहिए, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में कॉट थीटा पूछा है, कॉट स्क्वायर थीटा नहीं पूछा है। यहाँ से हम लोग कॉट थीटा का मान निकालेंगे तो ये हमारा हो जाएगा वन अपॉन में अंडर रूट थ्री हो जाएगा दोस्तों। अब हम लोग इस इक्वेशन में मान रख देंगे। इक्वेशन हमें दी गई थी cosec theta plus cot theta, ठीक है दोस्तों। चलिए कॉसेक थीटा का मान हमारा कितना निकला, दो अपॉन में रूट थ्री, और कॉट थीटा का मान कितना है, वन अपॉन में रूट थ्री। अब क्या हम लोग रूट थ्री कॉमन ले लेंगे, कितना हो जाएगा तीन अपॉन में रूट थ्री। एक काम और कर सकते हैं इसको, या फिर तो आप ये आंसर बता दीजिए, अगर ऑप्शन में ये आंसर ना मिले एग्जाम हॉल में आपको, तो आप लोग रूट थ्री का ऊपर गुणा और रूट थ्री का नीचे गुणा कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये हमारा बन जाएगा तीन रूट थ्री और रूट थ्री और रूट थ्री हो जाएगा थ्री, थ्री से थ्री हमारा कट जाएगा, तो जो हमारा आंसर निकलेगा फ्रेंड्स वह क्या निकलेगा, अंडर रूट थ्री। अब इससे ज़्यादा ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। आप लोगों को ये देख लेना है ऑप्शन में क्या तीन बटे रूट थ्री दिया गया है, अगर ना दिया गया हो तो आप लोग क्या कर सकते हो, अंडर रूट थ्री का परिमेयकरण कर सकते हैं। ऊपर भी अंडर रूट थ्री का गुणा हो जाएगा, नीचे भी अंडर रूट थ्री का गुणा हो जाएगा, ठीक है। और under root three under root three हो जाएगा थ्री, थ्री से थ्री हमारा कट जाएगा, क्या बचेगा, अंडर रूट थ्री बचेगा। यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा ये क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स और नेक्स्ट क्वेश्चन को सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है tan theta plus cot theta बराबर फाइव हो तो tan square theta plus cot square theta का मान हमसे पूछा है। हम देख रहे हैं फ्रेंड्स, हमें टेन थीटा और कॉट थीटा का मान दिया गया है, लेकिन हमसे क्वेश्चन ने स्क्वायर का मान पूछा है, टेन स्क्वायर थीटा और कॉट स्क्वायर थीटा। तो स्क्वायर बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे फ्रेंड्स, दोनों तरफ वर्ग कर देंगे। क्या करेंगे, दोनों तरफ वर्ग कर देंगे। तो ये हमारा tan theta plus cot theta का होल स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पे पाँच का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब ये हमारा किसका स्क्वायर बन गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन गया। और ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है दोस्तों, आपको अच्छे से आता होगा, क्या होता है, A square plus B square plus का टू ए बी होता है। अब ए का मान कितना है, टेन थीटा, तो tan square theta plus cot square theta plus two tan theta into में कॉट थीटा, और बराबर कितना हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर हमारा पच्चीस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब क्या करेंगे हम लोग, अब हमें देखना है टेन स्क्वायर थीटा और कॉट स्क्वायर थीटा का मान हमें निकालना है, निकालना है। और टू यहाँ पे कितना लिखा है, इसको हम लोग एक लाइन और सॉल्व कर देते हैं। Two tan theta plus cot square theta का मान हमें निकालना है और बकाया का हम लोग दूसरी तरफ ले जाते हैं, तो यहाँ हो जाएगा पच्चीस माइनस टू टेन थीटा और कॉट थीटा को हम लोग लिख सकते हैं वन अपॉन में टेन थीटा लिख सकते हैं, कॉट थीटा टेन थीटा का उल्टा होता है। अब देखिए हमारा टेन थीटा से टेन थीटा हमारा कट जाएगा, ये अंश में लिखा ये हर में लिखा है, तो हमारा क्या बचा यहाँ पे एक हो गया, एक का गुणा दो में करेंगे तो ये हमारा दो हो जाएगा। अब पच्चीस में से जब हम लोग दो घटाएंगे कितना आएगा, तेईस आएगा, और ये हमारा किसका मान निकल आया, tan square theta plus cot square theta. यही हम पे क्वेश्चन पूछा गया था और यही हमारा आंसर निकल आया। कितना निकल आया, तेईस। कितनी आसान ट्रिक से हम लोगों ने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। क्या किया दोस्तों, हमने देखा कि हमें tan square theta plus cot square theta का मान निकालना है और क्वेश्चन ने हमें tan theta plus cot theta का मान दिया था। हम लोगों ने क्या किया, दोनों का वर्ग कर दिया। जब दोनों का वर्ग किया तो ये हमारा ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन गया और इसका मान होता है A square plus B square plus का टू ए बी। ठीक है, इसका मान हमें निकालना था और बाईं साइड किया तो कितना हो गया, बी का इसका स्क्वायर पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो गया। इन दोनों का मान हमें निकालना था और इस वाले को हम लोग राइट साइड ले गए। जब राइट साइड ले गए तो पच्चीस minus two tan theta, cot theta को हम लोगों ने लिख दिया वन अपॉन में टेन थीटा, क्योंकि कॉट थीटा टेन थीटा का उल्टा होता है। काटने का हम लोग डायरेक्ट भी काट देते, लेकिन आपको समझाने के लिए मैंने इस तरह से लिख के फिर काटा। अब यहाँ कितना बचा, पच्चीस में से दो घटा दिया हम लोगों ने, क्या निकल के आया, तेईस निकल के आया। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर है। आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन सीखते हैं हम लोग। आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है सेवन टेन थीटा बराबर फोर हो तो seven sine theta minus three cos theta upon में seven sine theta plus three cos theta का मान क्या होगा। इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स, हम देख रहे हैं क्वेश्चन हमें टेन थीटा का मान दे रहा है और साइन थीटा और कॉस थीटा में मान पूछ रहा है, तो इसको भी हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, टेन थीटा बदल देंगे।
सबसे पहले हम लोग निकालेंगे टेन थीटा का मान। टेन थीटा का मान कितना निकल के आएगा, सात हमारा उधर साइड जाएगा तो ये हमारा भाग में हो जाएगा, ठीक है। अब इसको टेन थीटा बनाने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं दोस्तों, अगर हम लोग कॉस थीटा कॉमन ले लेंगे तो ये देखिए साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा, ये हमारा टेन थीटा बन जाएगा, बन जाएगा। क्या करेंगे हम लोग, कॉस थीटा कॉमन ले लेंगे। जब कॉस थीटा कॉमन ले लेंगे तो यहाँ हो जाएगा सेवन साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा। इसको हम लोग टेन थीटा लिख सकते हैं क्योंकि टेन थीटा का मान क्या होता है, साइन अपॉन में कॉस, माइनस का थ्री। कॉस थीटा हमने कॉमन ले लिया तो कॉस थीटा से कॉस थीटा हमारा कट जाएगा, अपॉन में सेवन, यहाँ पे भी साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा, ये हमारा टेन थीटा बन जाएगा, प्लस का थ्री, कॉस थीटा से कॉस थीटा हमारा कट जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, अब हम लोग और नीचे भी हमारा फ्रेंड्स क्या आ जाएगा, कॉस थीटा कॉमन आ जाएगा। ऊपर भी हमने कॉस थीटा कॉमन ले लिया, नीचे भी हम लोगों ने कॉस थीटा कॉमन ले लिया और कॉस थीटा से कॉस थीटा हमारा कट गया। समझ में आया ये लाइन हम लोगों ने कैसे लिखी? चलिए एक बार मैं फिर से समझा देती हूँ। हम लोगों ने देखा कि हमें साइन और कॉस में मान दिया गया है और टेन में मान पूछा है, और टेन कैसे बना सकते हैं, जब हम लोग इसमें से कॉस को कॉमन ले लेंगे। जब कॉस को कॉमन ले लेंगे तो ये हमारा बन जाएगा सेवन साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा। अंश में भी हमने कॉस कॉमन ले लिया और हर में भी हम लोगों ने कॉस कॉमन ले लिया। जब हम लोगों ने कॉस कॉमन ले लिया तो दोनों हमारे अंश और हर कट गए। क्या बचा हमारा, सेवन टेन थीटा माइनस का थ्री अपॉन में सेवन टेन थीटा प्लस का थ्री, और टेन थीटा का मान हमें कितना दिया गया, चार बटे सात। अब हम लोग इसमें मान रख देंगे, सात गुणे चार बटे सात माइनस का तीन अपॉन में सात गुणे चार बटे सात प्लस का थ्री। देखिए सात से सात हमारा कट जाएगा अंश और हर दोनों में। ऊपर हमारा कितना बचा, चार माइनस तीन, चार माइनस तीन कितना हो जाएगा दोस्तों, एक हो जाएगा, और चार प्लस तीन कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर है। आई होप आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे सभी क्वेश्चन। अगर कोई भी क्वेश्चन ना समझ में आया हो तो प्लीज़ कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं आपको दोबारा से भी समझा दूंगी दूसरी क्लास में। ठीक है दोस्तों, अगर सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और trigonometry से संबंधित और भी क्लासेस में आगे वाले क्लासेस में पढ़ाऊंगी, तो आप लोग चैनल से जुड़े रहिएगा। Thank you so much.